और रूदर प्रयाग में लगतार बारिष का दोर जारी है बारिष के कारान जन्य जीवन अश्ट व्यस्त हो चुका है साथ ही बारिष से ग्रामीर इलाकों के क्रिस्कों की फसलों को भी काफी नुक्सान हुआ है साथ ही केदर ना धाम में बारिष के चलते ठंड बलने लगी ह हाला कि तीर्थे यात्री बाबा के दर्शन करने के लिए उत्साहिद है जुला प्रशासने बारे से निपटने के लिए पूरे प्रियास किये है रूदर प्रयाग से सत्य पालने के कि रिपॉर्ट झाल